बच्चों, आइए आज हम बीएसटी के आज एक नए अध्याय का प्रारंभ करते हैं, जिसे हम कहते हैं ENTREPRENEURSHIP DEVELOPMENT, उद्यमिता विकास। ये इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के अंदर ही आता है और ये इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का बहुत ही इम्पोर्टेंट भाग है, इसे हम उद्यमिता विकास भी कहते हैं। अब ये उद्यमिता विकास क्या है? देखिए, दो शब्द इसमें जुड़े हुए हैं, पहला है उद्यमिता, फिर विकास। विकास आप लोग सब जानते हैं कि डेवलपमेंट, ठीक है। अब उद्यमिता क्या है यह जानना सबसे बड़ी बात है, क्योंकि एक नया कॉन्सेप्ट है, एक नया वर्ड है आप सबके लिए। हम किसी देश में रह रहे हैं और इस देश को अगर सामाजिक और आर्थिक रूप से आगे बढ़ाना है तो हमें उद्यमिता में विकास चाहिए। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन है, मैम ये उद्यमिता होता क्या है और इससे हमारा सामाजिक और आर्थिक विकास होगा कैसे? बिल्कुल बच्चों, ये जो उद्यमिता है ये एक कौशल है, ये एक चिंतन है, ये एक नव परिवर्तन है और ये एक ऐसा स्किल है जिससे जो व्यवसायी है एक नए स्टार्टअप को प्लान करता है, एक नए प्रकार का बिजनेस स्टार्ट करता है और उस बिजनेस को केवल स्टार्ट ही नहीं करता, साथ ही साथ उसको ग्रो करता है और इससे क्या करता है, जो हमारे देश के बेरोज़गार हैं उनको क्या मिल रहा है, नौकरी मिल रही है। साथ ही साथ गरीबी, जो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड है, मैं कहना चाहती हूँ, जो हमारे देश की गरीबी है उससे भी ये दूर होता है। क्योंकि देखिए, मैंने पहले ही लाइन आपसे कही थी कि उद्यमिता जो है वो हमारे देश की सामाजिक और आर्थिक सुधार में उसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। क्योंकि उद्यमिता की वजह से ही क्या होता है, लोगों को व्यवसाय मिलता है या हम कह सकते हैं उनकी बेरोजगारी दूर होती है। देश की गरीबी दूर करने में यह बहुत महत्वपूर्ण, अ, अपना कार्य करता है। साथ ही साथ ये ऐसी बहुत सारी सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, को कवर करता है, जिससे कि क्या होता है कि एक अच्छे राष्ट्र की रचना होती है उससे। आइए हम इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझेंगे और जानेंगे कि उद्यमिता आखिर है क्या। आप जैसे कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पे तीन शब्द आपको दिख रहे हैं, उद्यमी, उद्यमिता और उद्यम। ठीक है, उद्यमी को हम इंग्लिश में एंटरप्रेन्योर कहते हैं, उद्यमिता को हम ENTREPRENEURSHIP कहते हैं, थर्ड उद्यम को हम एंटरप्राइज कहते हैं।
अब ये उद्यमी एंटरप्रेन्योर मतलब एक व्यक्ति हुआ, ठीक है, ये करता हुआ, मतलब जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति ए है, उसने एक नया स्टार्टअप या बिजनेस स्टार्ट किया तो वो उद्यमी कहलाएगा, ठीक है। अब उद्यमिता यानी ENTREPRENEURSHIP ये एक प्रक्रिया है या कार्य है, ठीक है, एक एक्ट है, एक प्रोसेस है। अब ये क्या कर रहा है, एक नया बिजनेस स्टार्ट कर रहा है और उसको रन कर रहा है, सो दिस इज प्रोसेस, ठीक है, ये एक्ट है या हम कह सकते हैं एक प्रक्रिया है या कार्य है। फिर उद्यम यानी एंटरप्राइज, अब ये क्या है, व्यक्ति की रचना एवं प्रक्रिया का निष्कर्ष या उद्देश्य। उसने जो भी प्लानिंग की थी उस ए व्यक्ति ने, जो उद्यमी है, कि मैं एक नया स्टार्टअप स्टार्ट करूँगा और इसमें आ, मैं कई बेरोजगार व्यक्तियों को रोजगार प्रदान करूँगा और ये स्टार्टअप का मुख्य उद्देश्य जो होगा ये उत्पादन करना होगा या कस्टमर्स को सर्विस देना होगा, जो भी उसका उद्देश्य हो। तो जो उद्यमी होगा वो पर्सन ए होगा या व्यक्ति ए होगा, ठीक है। उद्यमिता यानी एंटरप्राइज जो उसने क्या किया है, एक सर्विस सेक्टर प्लान किया है या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट प्लान किया है, एक स्टार्टअप स्टार्ट किया है, जो भी। और उद्यम यानी एंटरप्राइज मतलब पूरा उसका रिजल्ट है ना, कि फाइनली वो प्लानिंग जो उसने की थी वो अब एक रिजल्ट के रूप में सामने आ रही है, तो एक वो एंटरप्राइज हो गया। तो बच्चों अगर हम इसको एक अच्छे कॉन्सेप्ट में समझें तो उद्यमिता एक ऐसा प्रोसेस है, हम कह सकते हैं उद्यमिता एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे देश को या किसी भी इंडिविजुअल देश की आर्थिक और सामाजिक स्थिति को सुदृढ़ करने में। वह कैसे करती है? क्योंकि उद्यमिता जो है एक कौशल है, एक दृष्टिकोण है, एक सोच है, एक चिंतन है, एक तकनीक है और साथ ही से साथ एक कार्य पद्धति है। अगर हम देखें तो उद्यमिता में जो लोग सामने आते हैं या उद्यमी हम जो कहते हैं वो क्या करते हैं, एक नए कॉन्सेप्ट को लेके आते हैं। ये लोग बहुत बड़े रिस्क टेकर होते हैं। रिस्क टेकर मतलब जो रिस्क लेते हैं, ठीक है। और ये इनोवेटर होते हैं, यानी नव प्रवर्तक, नई चीज़ों को हमेशा ढूंढ ढूंढ कर लाते हैं और उसमें नया नया कॉन्सेप्ट चलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने कई ऐसी इंडस्ट्रीज़ देखी होंगी जो केवल एक सेक्टर में काम कर रही, ठीक है। पहले केवल एक सेक्टर में काम करती थी, लेकिन बाद में उन्होंने क्या किया, अपने जो काम करने के तरीके को क्या किया, उसका प्रसा-, प्रसार किया और अब वो एक सेक्टर में काम ना करके अलग-अलग सेक्टर्स में काम कर रही है। मान लीजिए कोई कंपनी ए है, कंपनी पहले केवल किस में काम करती थी, केवल एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट थी, ठीक है। अब वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अब किस में कन्वर्ट हो गई है, अब वो एक छोटे सेक्टर में कन्वर्ट हो गई है जहाँ पे लोग राशन ले सकते हैं, एक हब जैसा बना दिया है उन्होंने, ठीक है। जैसे हम रिलायंस की बात करें, रिलायंस जो है अलग-अलग तरह के काम करती है, है ना। इसमें बहुत सारे अलग-अलग सर्विस भी प्रोवाइड करती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो रिलायंस अलग-अलग तरह कार्य करती है, अलग-अलग सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है। तो यही एक उद्यमिता को हम समझ सकते हैं, ये एक अच्छा उदाहरण है उद्यमिता को समझने के लिए। सो, उद्यमी वे लोग होते हैं जिनमें इस प्रकार के कौशल पाए जाते हैं, जो चिंतनशील होते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, वो मार्केट रिसर्चर होते हैं। वो जो मार्केट है उसको हमेशा रिसर्च करते रहते हैं कि मार्केट में क्या आने वाला है, क्या चल रहा है, यहाँ पे जो कस्टमर है वो क्या चाहता है, उनकी नीड क्या है, उनकी मांग क्या है, उनकी मांग को किस तरीके से पूरा किया जा सकता है, है ना। केवल ये एक सेक्टर में नहीं, केवल खाद्य में नहीं, केवल वस्त्रों में नहीं, बल्कि हर अलग-अलग सेक्टर्स में वो क्या करते हैं, हमेशा शोध करते रहते हैं। उनको हमेशा एक अपॉर्चुनिटी सीकर भी होते हैं, हम कह सकते हैं। अपॉर्चुनिटी सीकर का मतलब जो है अर्थ आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कि अपॉर्चुनिटी सीकर मतलब क्या होता है, ठीक है। ये अपॉर्चुनिटी को सीख करते हैं, मतलब खोजते हैं कि कहाँ से उनको मौका मिले और वो कहाँ से अपने एक इस उद्यम की स्थापना करें, साथ ही उसका विकास एवं विस्तार करें। तो उद्यमी वो लोग होते हैं। आइए कुछ छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं कि उद्यमिता है क्या। जैसे कि सर वाइट हेड ने कहा है कि यह उद्यमिता जो है एक महान समाज वह होता है जिसमें उसके व्यक्ति उद्यमिता का चिंतन एवं व्यवहार करते हैं। साथ ही साथ तो ये जो उद्यमिता के लिए अवधारणा हमने देखी जो कि सर वाइट हेड ने दी, उन्होंने उनके अनुसार जो उन्होंने कहा है, अभी मैंने कॉन्सेप्ट आपको बताया, उनके अनुसार ये वो लोग होते हैं जो एक चिंतन रखते हैं, एक सोच रखते हैं, है ना, जो ये चाहते हैं कि उनकी देश का, उनका खुद की ऐसी प्रगति हो कि उनको जाना जाए, और वो इनोवेटिव होते हैं, हमेशा विचारशील होते हैं, हमेशा चिंतनीय होते हैं कि क्या नया किया जाए कि उनको दुनिया में या मार्केट में लोग अलग से पहचाने, है ना। सो ये अच्छी स्थितियों में एक अच्छे पेशेवर के रूप में भी काम करते हैं। अगर हम बात करें तो उनमें कौन-कौन से आ, मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स या गुण पाए जाते हैं, तो उनमें अलग-अलग प्रकार के कौशल पाए जाते हैं। उनका एक विस्तृत दृष्टिकोण होता है, वो हमेशा चिंतनीय रहते हैं, साथ के साथ उनमें नव परिवर्तन वाली गुण भी पाए जाते हैं, वो टेक्निकली साउंड होते हैं और एक प्रॉपर कार्य पद्धति को वो लोग फॉलो करते हैं। तो ये जो होते हैं उद्यमिता का हम उदाहरण समझ सकते हैं कि उद्यमिता की अवधारणा में ये जो हम कॉन्सेप्ट देख रहे हैं, उद्यमी में कौन-कौन से गुण होते हैं और इन गुणों को लेकर ही एक अच्छे उद्यमिता के बारे में हम सोच सकते हैं और उसकी स्थापना भी की जा सकती है।
आइए कुछ परिभाषाओं के माध्यम से हम उद्यमिता को और अच्छे से जानेंगे। उसके पहले हम इसकी उद्गम को देख लेते हैं कि उसका उद्गम उद्गम कहाँ हुआ। जो उद्यम है, यह एक फ्रेंच शब्द है जिसे इंटरप्रेटर कहते हैं और इसका मीनिंग या अर्थ है कि व्यवसाय या कार्य करना, ठीक है। अब किसी व्यवसाय का कार्य करना। सोलहवीं शताब्दी में फ्रेंचमैन की सेना को इकट्ठा करके उसके नेतृत्व करने वाले व्यक्ति को उद्यमी कहा गया था। इसके पश्चात सत्रहवीं शताब्दी में वस्तुकारों तथा ठेकेदारों को एकत्रित किया गया और उनके द्वारा जो सार्वजनिक कार्य किए जा रहे थे उनको शब्द दिया गया उद्यमी। अठारहवीं शताब्दी में अंतिम में फ्रेंच अर्थशास्त्री फैंटिलन ने उन्होंने जो उत्पाद की विभिन्न क्रियाएँ हैं, उत्पाद के प्रोडक्शन से लेकर के उनके सेलिंग मतलब उसके उत्पादन से, है ना, उत्पादन से लेकर के कस्टमर तक उसको पहुंचाना और कस्टमर को सर्विस करना, ठीक है, यहाँ तक की विभिन्न क्रियाओं को उन्होंने क्या कहा, जो इस क्रिया को कर रहा है उसे उन्होंने क्या कहा, उद्यमी। तो अगर हम उद्यमिता का उद्गम देखें तो ये स्टेप बाय स्टेप अलग-अलग शताब्दी में अलग-अलग लोगों के लिए इसका इस्तेमाल किया गया, लेकिन जो उसके पीछे का कॉन्सेप्ट यही था कि ये कुछ अलग कार्य कर रहे हैं, ये ग्रुप में लोगों को लेके चल रहे हैं, ठीक है, ये सब के लिए या सबको एक साथ एकत्रित करके कार्य कर रहे हैं। तो अगर हम उद्यमी आज व्यवसायी तौर पर देखें तो उद्यमी वह व्यक्ति होता है जो एक स्टार्टअप को प्लान करता है, या हम कह सकते हैं किसी भी इंडस्ट्री को तैयार करता है, ठीक है, और दूसरी चीज़ वहाँ पे बहुत सारे लोगों को रोज़गार प्रदान करता है, जिससे कि उनका लिविंग स्टैंडर्ड, लिविंग स्टैंडर्ड या फिर उनके जीवन जीने के तरीके में सुधार आता है। साथ ही साथ अब क्या हुआ, उनकी आर्थिक स्थिति भी निरंतर सुधरती चली जाती है, क्योंकि भाई सबके पास काम है, अब काम है तो पैसा आएगा, ठीक है। और उनकी वजह से अब क्या हो रहा है, न कि केवल इंडिविजुअल उद्यमी, उसने जिनको जिन लोगों को रोजगार दिया उनकी, साथ ही साथ देश की भी आर्थिक स्थिति सुधरती चली जाती है। तो उद्यमी का ये कॉन्सेप्ट आशा है आपको समझ में आया होगा। आइए इसकी कुछ डेफिनेशंस देखते हैं, यानी परिभाषाओं को देखते हैं। अगर हम उद्यमिता या उद्यमिता के उद्गम के बारे में चर्चा कर रहे थे तो एक और हमारे अर्थशास्त्री हैं, उन्होंने कहा था, जो जिनका नाम पीटर एफ ड्रकर है, उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है इनोवेशन एंड ENTREPRENEURSHIP. उनके अनुसार उद्यमिता उस समय घटित होती है जब संसाधनों का प्रगतिशील अवसरों के संदर्भ में पुनर्विन्यासन किया जाता है, न कि प्रशासनिक कुशलता सुनिश्चित करने हेतु किया जाता है। तो पीटर एफ ड्रकर जी ने भी अपने एक नॉवेल में, अपनी लिखी हुई पुस्तक में इस तरह की अपनी सोच को लिखा था। तो अगर हम इसके बाद उद्यमिता के अर्थ को देखें तो यह एक प्रकार का विज्ञान है, यह एक प्रकार का व्यवहार है, यह एक प्रकार की सोच है, यह एक प्रकार का चिंतन है, यह एक प्रकार का दृष्टिकोण है और यह एक प्रकार का अवसर के साथ-साथ कार्य दृष्टि भी है। ये उपक्रम की स्थापना, नियंत्रण, निर्देशन के साथ-साथ उनमें परिवर्तन तथा नवीनता यानी नव परिवर्तन के कार्य भी इसमें हम सम्मिलित करते हैं। तो उद्यमिता क्या है, उसमें तीन शब्द हमने देखे, उद्यम, उद्यमिता और उद्यम क्या है। साथ ही साथ इनके उद्गम को जाना, इसके पश्चात हमने जो है इसके अर्थ को जाना। आशा है अभी तक उद्यमिता में जितनी चीज़ें हमने इंक्लूड की हैं या समाहित की हैं, आपको ये समझ में आई होंगी। आइए अब इसकी कुछ परिभाषाओं को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार ये उद्यमिता है क्या। उद्यमिता की परिभाषाओं को दो भागों में बांटा गया है। पहला भाग है प्राचीन परिभाषाएं दी गई हैं इसमें, और दूसरा भाग है जिसमें उसकी आधुनिक परिभाषाएं दी गई हैं। आइए हम इन दोनों तरह की परिभाषाओं को देखते हैं और उसके बाद निष्कर्ष को निकालने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देखेंगे प्राचीन परिभाषाएं। प्राचीन परिभाषाएं जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली परिभाषा दी है सर पीटर किल्बर ने। उनके अनुसार उद्यमिता व्यापक क्रियाओं का सम्मिश्रण है। इसमें विभिन्न क्रियाओं के साथ-साथ बाजार अवसरों का ज्ञान प्राप्त करना, उत्पादनों के साधनों का संयोजन एवं प्रबंधन करना तथा उत्पादन तकनीक एवं वस्तुओं को अपनाना सम्मिलित है। एक और परिभाषा देखते हैं, प्राचीन परिभाषा। प्राचीन परिभाषा सर ए एच कोल ने दी है। उनके अनुसार उद्यमिता एक व्यक्ति तथा व्यक्तियों के समूह की एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है जिसमें निर्णयों की एक, एक एकीकृत श्रृंखला सम्मिलित होती है। यह आर्थिक वस्तुओं एवं सेवाओं के उत्पादन एवं वितरण के लिए एक लाभप्रद व्यावसायिक इकाई का निर्माण, संचालन एवं विकास करता है। तो अगर हम प्राचीन परिभाषाओं को देखें तो प्राचीन परिभाषाओं के कॉन्सेप्ट में यह बताता है कि उद्यमिता जो है ओवरऑल एक व्यावसायिक क्रियाओं का सम्मिश्रण है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, यहाँ पे क्या होता है कि रिसर्च वर्क होता है, नव प्रवर्तन की बात की जाती है, एक चिंतन की बात की जाती है, साथ ही साथ इन चीज़ों को लेकर के हम देख रहे हैं कि बाज़ार के अवसरों को देखते हैं और साथ ही साथ जो ऑर्गेनाइजेशन है या संगठन है, उसको किस प्रकार उसका प्रबंधन किया जाए और किस प्रकार से उत्पादन कार्य किया जाए और किस तरीके से उसको कस्टमर तक पहुंचाया जाए, इन सारी चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, इन्वॉल्व किया जाता है, समाहित किया जाता है। तो हमने ये जो निष्कर्ष निकाला है, ये निष्कर्ष प्राचीन परिभाषाओं से निकाला है। अब हम देखते हैं आधुनिक परिभाषाएं क्या कहती हैं। आधुनिक परिभाषाएं कहती हैं कि जो कि सबसे पहली परिभाषा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सर रिचमैन तथा कोएन ने दी है। उनके अनुसार उद्यमिता किसी सृजनात्मक बाह्य एवं खुली प्रणाली की ओर संकेत करती है। यह न प्रवर्तन, जोखिम वहन तथा गतिशील नेतृत्व कार्य करती है। एक और परिभाषा है जो सर रॉबर्ट लैब ने दी हुई है। उनके अनुसार उद्यमिता सामाजिक निर्णयन का वह स्वरूप है जो आर्थिक न प्रवर्तकों द्वारा संपादित किया जाता है। तो आपको डिफरेंस दिखाई दे रहा है। डिफरेंस ये कि पहले जब प्राचीन परिभाषा को हम देख रहे थे तो वो केवल प्रोडक्शन से लेकर के ऑर्गेनाइजेशन को किस तरीके से रन किया जाए या चलाया जाए, ठीक है, उस पर नियंत्रण किस प्रकार रखा जाए, वस्तुओं का उत्पादन कैसे किया जाएगा, इन सब चीज़ों को मात्र उद्यमिता में रखा गया था। लेकिन अगर हम इनकी नई परिभाषाओं और नए कॉन्सेप्ट्स को देखें जो कि सर रिचमैन ने और सर रॉबर्ट ने दी हैं, तो इनकी परिभाषाओं को देखें तो इनका कॉन्सेप्ट थोड़ा ब्रॉड है या थोड़ा विस्तृत है हम कह सकते हैं। उनके अनुसार जो इनका दृष्टिकोण है बहुत व्यापक है। इनमें एक अलग प्रकार का प्रकार का कौशल पाया जाता है। ये बहुत बड़े रिस्क टेकर होते हैं। साथ ही साथ ये वो लोग होते हैं जो कि अवसरों को हमेशा देखते हैं। साथ ही साथ इनका एक समाज में जो है इम्पोर्टेंट रोल होता है, क्योंकि ये केवल व्यवसाय ही नहीं करते, साथ ही साथ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है ना, सामाजिक उत्तरदायित्वों को भी अदा करते हैं या उनके प्रति उनकी बहुत बड़ी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है। साथ ही साथ ये ऐसे लोग होते हैं जो देश के आर्थिक नवप्रवर्तक कहलाते हैं। तो इस प्रकार से हमने दोनों परिभाषाओं को जाना है, समझा है और उसकी चर्चा की है। आशा है आपको इन दोनों परिभाषाओं के माध्यम से और अभी तक के कॉन्सेप्ट, उद्यमिता के कॉन्सेप्ट के माध्यम से उद्यमिता का जो कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ वो अच्छी तरीके से क्लियर हुआ होगा। आइए उद्यमिता को उसकी विशेषताओं के माध्यम से और अच्छे प्रकार से हम समझने की कोशिश करते हैं। कुछ विशेषताएं आपके बोर्ड पर आपके सामने हैं। पहली विशेषता है न प्रवर्तन यानी इनोवेटिव। जैसे कि अभी तक मैंने आपको बताया कि जो उद्यमी होता है, है ना, जो एंटरप्रेन्योर होता है, वो एक बहुत ही इनोवेटिव व्यक्ति होता है। उसको नए नए आइडियाज़ आते रहते हैं। क्यों आते रहते हैं?
हमें क्यों नहीं आते? क्योंकि हम उस काम पे फोकस नहीं है। वो एक बिजनेसमैन के साथ साथ एक इनोवेटर भी होता है, ठीक है? वो क्या करता है कि मार्केट रिसर्च करता रहता है, मतलब बाज़ार में क्या नई स्थितियाँ उत्पन्न हो रही हैं, बाज़ार की मांग क्या है, कस्टमर्स की नीड यानी मांग क्या है, बाज़ार नया क्या चाहता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं फैशन की ही बात कर लेते हैं, जो कि बहुत इजीली आपको उदाहरण के माध्यम से समझ में आएगा, ठीक है। फैशन की ही बात कर लेते हैं। अभी हम ठंड का मौसम आ गया है, ठंड के मौसम में हम क्या करते हैं, वुलन कपड़े यानी गर्मी के कपड़े पहनते हैं, ठीक है। अब पहले हम क्या करते थे, मम्मियों के बने हुए हाथ के स्वेटर्स पहनते थे। अब उसके बाद क्या हुए, मशीनों की स्वेटर्स बन के आने लग गए, ठीक है। अब उसमें भी अगर आप देखें तो डिफरेंट वैरायटी आने लग गई है, ठीक है। अगर वुलन में हम देखें, केवल वुलन की बात कर रही हूँ, तो आप उसमें डिफरेंट पैटर्न्स देख सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर हैं, कुछ लूजर्स जैसे हो जाएंगे, कुछ स्वेटशर्ट जैसे हो जाएंगे, कुछ पोचू जैसा हो जाएगा, कुछ ओवरकोट जैसा हो जाएगा, कुछ एक श्रग जैसा हो जाएगा जो पूरा नीचे गिरा रहेगा। अगर इसी को हम दूसरे, दूसरे एक टेक्सचर में देखें तो कोट जैसा हो जाएगा, पूरा अच्छा तरीके से लपेटा हुआ जैसा हो जाएगा। और कुछ हम देखें तो सिर्फ ओवर कोट जैसा होगा कि इस तरह से केवल डाला and then it is final, वो पूरा लुक देगा, वो नी लेंथ के नीचे रहेगा। तो ये एक क्या है, मैं ट्रेंड बता रही हूँ। तो अब अगर हम कपड़े के व्यापारी की बात करें या एक ऐसे ENTREPRENEUR की बात करें जो इस, जिसका व्यवसाय इस तरह के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में है या उसका इंटरेस्ट इस एरिया में है, तो वो क्या करेगा, इस तरह के नई नई चीज़ों को फाइंड आउट करता रहेगा, है ना। साथ ही साथ अगर हम और भी अच्छे एग्जाम्पल्स देख लें तो आप अगर देखिए जूतों में भी कितनी वैरायटी आ चुकी है, ठीक है। जूतों में भी देखिए बहुत सारी वैरायटी, बहुत बहुत सारे ट्रेंड है। इसके अलावा आप खाने में भी देख लीजिए, आप लोग फूड ब्लॉगर्स को आजकल देखते होंगे तो वो लोग क्या दिखाते हैं आपको, अलग-अलग ट्रेंड क्या चल रहा है। लेकिन एक उद्यमी जो होगा उसको किस प्रकार से एक बड़े व्यवसाय में कन्वर्ट करेगा, ये उसका इनोवेटिव आइडिया होगा, उसका एक नया, नई रचना होगी कि वो किस तरीके से चीज़ों को सामने आए, ठीक है। जैसे पिज़्ज़ा हट वाले आए, है ना, और भी के, के, के एफ सी वाला है, उसने भी हम चिकन वगैरह घर में, जिनके घर में बनता है वो खाते हैं, कोई रेस्टोरेंट्स में जाके खाते हैं, लेकिन उन्होंने क्या कर दिया, एक ब्रांड दे दिया, नॉन वेजिटेरियन के लिए एक स्पेशल ब्रांड कर दिया। पिज़्ज़ा वालों ने क्या किया, पिज़्ज़ा ब्रेड के ऊपर कुछ टॉपिंग्स लगाए, मसाले लगाए, कुछ सॉसेस लगाए और उसको प्लेटिंग लगा करके अवन में पैक करके आप एक कस्टमर के सामने नई चीज़ ला के रख दी, है ना, जो खाने में टेस्टी थी। तो ये इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, ये हर हर एक फील्ड में मिल जाएँगे, इवन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में भी मिल मिल जाएँगे। फॉर एग्जांपल हर रोज़ हर रोज़ टेक्निकली हम देखें तो हर एक रोज़ नया सॉफ्टवेयर आ रहा है। आपका फ़ोन जो है, अब छोटा सा फ़ोन आप जो यूज़ करते हैं उसमें नए नए एप्लीकेशंस आ रहे हैं जो लाइफ को इजी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आपको टेक्निकली साउंड कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि और भी एग्जांपल ले सकते हैं, आपके जो मोबाइल फ़ोन के ऐप है आपको बैंक से कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। आपको क्या करते हैं, बैठे बैठे घर बैठे बैठे आपको डिफरेंट ट्रांजैक्शंस करना अलाउ कर देते हैं, ठीक है। आप कहीं गए हैं, कैश कैरी नहीं कर रहे हैं, आप फ़ोन के थ्रू ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं, ठीक है। घर में बैठे बैठे आप क्या कर सकते हैं, अपने फ़्लाइट की टिकट्स, ट्रेन की टिकट्स बुक कर सकते हैं। तो ये क्या है, इनोवेटिव आइडियाज़ हैं। तो ये जो उद्यमी हैं ये क्या करते हैं, इस तरह के नए नए आइडियाज़ को फाइंड आउट करते क्यों, कैसे फाइंड आउट करेंगे, मार्केट रिसर्च करके फाइंड आउट करेंगे और उसके बाद इम्प्लीमेंट करते हैं। हालांकि जो इसका सेकेंड जो कैरेक्टरिस्टिक्स है या दूसरी विशेषता है, वो बिल्कुल सही बात है, ये बहुत बड़ा जोखिम उठाते हैं, है ना, जिसे हम रिस्क बियरिंग कहते हैं। हो सकता है ये काम करे, हो सकता है ये जो रिस्क ले रहे हैं ये नई नया इनोवेटिव आइडिया सामने ला रहे हैं, ये वर्क करे नहीं करे, फेल हो जाए, तो ये बहुत बड़ा रिस्क है। लेकिन ये लोग क्या होते हैं, एक बहुत बड़े रिस्क टेकर होते हैं, क्योंकि बिना रिस्क लिए ये क्या नहीं कर सकते, अपने आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, और आइडियाज़ इम्प्लीमेंट नहीं होंगे तो ये वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं ये पता कैसे चलेगा। सो, जो उद्यमी होते हैं इनोवेटिव होने के साथ साथ भी रिस्क बेयरर यानी या रिस्क टेकर या जोखिम वहन करने वाले होते हैं। अब मैडम इनके पास जोखिम वहन करने के लिए पैसा कहाँ से है? बिल्कुल सही बात है, पहले अपने एक यूनिट से ये प्रॉपरली क्या करते हैं, अर्न करते हैं या कमाते हैं, और जो सेविंग्स इन्होंने बचाई हैं, है ना, बचा के रखा हुआ पैसा, उनसे अब अपना नेक्स्ट स्टार्टअप वो स्टार्ट करते हैं, जिनमें वो अपने इनोवेटिव आइडियाज़ को प्लान करते हैं और इम्प्लीमेंट करते हैं, मतलब आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसकी दो विशेषताएं देखी। आइए तीसरी विशेषता देखते हैं। तीसरी विशेषता कहती है रचनात्मक क्रिया यानी क्रिएटिव एक्टिविटी। बिल्कुल सही बात है, ये बहुत ही क्रिएटिव होते हैं, मतलब इनको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट कहीं से मिल गया, उसको डिफरेंट लुक दे दिया इन लोगों ने। सिंपल सी चीज़ है, जैसे कि अगर हम देखें पहले कंप्यूटर्स सबसे पहले कैसे थे, इसके बाद हम पूरे कंप्यूटर की सीरीज़ देखें तो कितना डिफरेंस आया है, है ना। कंप्यूटर की सीरीज़ में डिफरेंस आया है ना, तो क्रिएटिविटी हुई ना कहीं ना कहीं। आप ड्रेसिंग सेंस में देख लीजिए कितनी क्रिएटिविटी आई है। आप पहले हम क्या पढ़ते थे, पहले फॉर्मल पैंट्स पहनते थे, है ना? उसके बाद कुछ पैंट्स जो नीचे से ढीले ढीले रहते थे वो पहनने लग गए। इसके बाद फिर से फैशन दूसरा चेंज हुआ तो केवल एक पैटर्न आया है जीन्स का। अब जीन्स में भी हम कितनी प्रकार की जीन्स देखते हैं? Rib jeans, check jeans, different kind of different shade में जीन्स देख रहे हैं, है ना? तो ये कपड़ों में हुई। इसके अलावा भी जैसे हम केक की बात कर ले, एक और उदाहरण लिया हमने, केक का उदाहरण लिया। हम घर में सिंपल सा केक बनाते हैं, ठीक है, लेकिन केक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में आप जाएंगे तो वैरायटी वैरायटी के केक मिलेंगे। पहले क्या था, केवल हम केक बना के रख देते थे, उस पर ऊपर टूटी फ्रूटी डाल के डेकोरेट कर दिया, ये चॉकलेट से डेकोरेट कर दिया। उसके बाद क्या आया, क्रीम से डेकोरेट कर रहे हैं। उसके बाद क्या आ गया, उसके बाद अब बर्थडे सेलिब्रेशंस के लिए अलग बनते हैं, वेडिंग्स के लिए अलग बनते हैं, ठीक है। उसके बाद आ, कुछ नया सेलिब्रेशन हुआ, सेंचुरी कंप्लीट हुई, 75 इयर्स ऑफ वेडिंग कंप्लीट हुआ, तो एनिवर्सरीज जिसको हम कहते हैं उनके लिए एक अलग तरह के केक बना बनाए जाते हैं। केक वैसे ही बनाए, बट उनका डेकोरेशन जो होता है, उनका जो प्रेजेंटेशन होता है वो चेंज होता है। तो यहाँ क्रिएटिविटी की बात आ रही है कि चीज़ बेस बेस वही है, लेकिन उसको प्रेजेंट करने का तरीका अलग हो गया है, है ना, लोगों के सामने लाने का तरीका अलग हो गया। सो दैट्स द थिंग, ये वही चीज़ है जो कि एक उद्यमी करता है कि बेसिकली आप बेसिक चीज़ों को बदल नहीं सकते, बेसिक तो चीज़ वही रहेगी, लेकिन आप मार्केट में उसकी सेल कैसे बढ़ा सकते हो, उसकी उपयोगिता लोगों को बता करके और कितनी नीड है उसकी बढ़ा करके, उसमें कुछ चीज़ें ऐसी ऐड ऑन करके जिससे कि उसकी जो ज़रूरत है लोगों को बहुत ज़्यादा होने पड़े। पहले हम मोबाइल के बिना रह सकते थे ना, जीवन सबका चलता था, लेकिन आज ऐसी स्थिति हो गई है कि हम स्मार्टफोन्स के बिना नहीं रह सकते। ये किसने किया? ये उद्यमियों ने ही किया है ना सबके लिए। आज हम टेक्निकली इतने ज़्यादा साउंड रहने लगे हैं सारे लोग, और इतने ज़्यादा हम इंटरनेट से कनेक्टेड रहने लगे हैं, हमको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चीज़ों का अपडेशन चाहिए, लोगों के बारे में जानना है, चाहे वो फेसबुक के थ्रू हो, व्हाट्सएप के थ्रू हो, इंस्टाग्राम के थ्रू हो, किसी की भी तरह हम लोगों से कनेक्ट रहना चाहते हैं। तो हमारे लिए क्या डिस्कवर कर दिया गया, एक स्मार्टफोन डिस्कवर कर दिया गया जिसमें सारे एप्लीकेशन है। आई मीन सारे एप्लीकेशंस के थ्रू हम पूरे टाइम अपडेट रहते हैं। जिनको न्यूज़ देखना वो न्यूज़ देखते हैं, जिनको सोशल मीडिया में अपडेट रहना वो सोशल मीडिया से जुड़े रहते हैं। सो एट द एंड ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, क्रिएटिविटी है, चाहे वो टेक्निकल फील्ड में हो, चाहे वो फैशन के फील्ड में हो, चाहे वो फूड के फूड के फील्ड में हो, है ना, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के फील्ड में हो, एनी फील्ड, कोई भी फील्ड हो सकता है। तो ये जो उद्यमी होते हैं ये बेसिकली क्या होते हैं, रचनात्मक होते हैं।
चौथी विशेषता देखते हैं। चौथी विशेषता कहती है ज्ञान आधारित व्यवहार। बिल्कुल इनका नॉलेज बेस्ड प्रैक्टिस होता है, ज्ञान आधारित व्यवहार करते हैं। जैसे कि मैं शुरू से कहती आ रही हूँ, ये मार्केट रिसर्च करते हैं कि बाजार में क्या चल रहा है, बाजार की क्या स्थिति है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देखते होंगे शादियों का सीज़न आता है और शादियों का सीज़न चला जाता है। जब शादियों का सीज़न आना, आने वाला होता है उस समय उन चीज़ों की जो आवश्यकता है, है ना, क्योंकि डिमांड बढ़ने वाली है तो सप्लाई भी चाहिए, है ना। उसके लिए क्या करते हैं मैन्युफैक्चरर्स, क्या करने लगते हैं, उस तरह की चीज़ों को बनाने लगते हैं। शॉप में उस समय देखिएगा शादियों से जुड़ी चीज़ें ज़्यादा, लहंगे उस तरह के ज़्यादा अवेलेबल होने लग जाते हैं, उस तरह के हैवी गहने ज़्यादा मिलने लग जाते हैं, या उस तरह की जूती मोजरियाँ इस तरह की, मतलब डिमांड जैसी है वैसी सप्लाई होगा। मार्केट रिसर्च है ये, है ना, कि यहाँ लोगों की, बाज़ार में लोगों की क्या आवश्यकता है वो ये जानने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोविड में जब सब बात आई तो लोगों को क्या पता चला कि मास्क रिक्वायरमेंट जो दूसरे देश में बनता था वो कहाँ क्या बनने लग गया, अपने देश में बनने लग गया। जो उद्यमी हैं उन्होंने जो दूसरे देश में जो चीज़ें बनती थी कोविड के समय वो अब अपने देश में बनाने लगे। सैनिटाइज़र हुआ, चाहे मास्क हुआ, चाहे वो जो पहनने वाली शील्ड पहनते हैं डॉक्टर्स या नर्सेस या हम मेडिकल स्टाफ कह सकते हैं वो, तो जो हमको एक्सपेंसिव पड़ती थी क्योंकि हम दूसरे देश से मंगाते थे, अब वो क्या चीज़ें हुई हमारे देश में बनने लग गई तो वो अब सस्ते दामों पर मिलने लगे। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सब शोध की बातें हैं, ज्ञान आधारित बातें हैं। ये क्या करते हैं, मार्केट रिसर्च करते हैं, वहाँ से ज्ञान या नॉलेज को इकट्ठा करते हैं, गैदर करते हैं और उसके बाद फिर उसमें अपने आइडियाज़ को प्लान करते हैं, है ना, सोचते हैं और फिर उसके बाद आगे अपनी प्रोसेस यानी प्रक्रिया को बढ़ाते हैं कि बाज़ार की जो आवश्यकता है उसको किस तरीके से पूरा किया जाए।